हेलो गाइज, वेलकम बेक टू माई न्यू ब्लोग, मेरे नए ब्लोग में आप सब का स्वागत है तो भाई लोगों, आज हम डेली ब्लोग बनाएंगे और दिखाएंगे आपको आज के सारे काम मेरे साथ है रिशब, आज संडे है तो इसकी भी चुटी है और चलो गाइज, चलते हैं आज का काम दिखाते हैं आपको तो गाइज, ये है रिशब, सभी लोगों को प्यार भरी नमस्ते और ये भी जाएगा मेरे साथ खेतों में तो भाई लोगों, ये है मेरी मम्मी जी और ये इनको पसुन को गास खिला रही है तो गाइज, ये है द्राट और ये है कुलहाडी चोटी सी, इसको कौाडू भी बोलते हैं पनी भाशा में हम तो ये हैं हमारे अंकल जी और ये लकडी चीर रहे हैं क्या आपको भी आती है लकडी चीरने तो कमेंट्स में बताएं और काभी अच्छी लकडी चीर लेते हैं ये डेर लगा दिया है इनोने देखो ऐसे रखेंगे लकडी और ऐसे मारी जाती है वाइज ये लगाया हमने पानी इसमें देखो गेहूं और मत्र जो है क्यारियों में लगाये है क्योंकि ये प्राकृतिक खेती के अनुसार लगाया है यहां पे खेत हमने कोई भी खाद बगेर नहीं डाली है इसमें इन खेतों में तीन चार खेते हैं ये आज देखते हैं क्या बना है तो आज बनाई है सोयवीन की खिचड़ी जो पहाड़ों में आज कल बहुत चाव से खाई जाती है और ये धेर सारा धनिया डाल दिया इसने तो गाइज ये पहले रख रहे हैं हम खाना अपने पापाजी को उनके नाम से रखना पड़ता है और ये है घी अपनी गाई का देशी घी है तो बाई लोगों ये है दही मैं खाऊंगा ये दे दिया इसने थोड़ा सा गी थोड़ा ही लूँगा फिर दहीं और ये भी लेना है दूद सोड़ा सा तो ये चीड़ी बजवाद है पिचरी स्वाद है देशी घी के साथ कुछ अलगी मज़ा होता है क्या रेना रिज़र को मिर्ची लगी है जूर रगे है अब हम आ गए है खाना खाके खेतों में बाड़ लगाने अब आरब असुम का बहुता तंक है यहां पर तो अपनी जूगेंगोई है उसकी सुरक्षा के लिए सारे लोग इकठे हुएं गाउं के शाम हो गई है और दलीब भाई खेल रहे हैं गिली टेंडा तो बाड़ बंदी करके सब चल पड़े हैं घर अब चलते हैं घर और अब और टो मेरा दिल्ट का लोगा को कैसा अलंग और मेरे और वी लॉजट लग आपको कैसे लगी कमें में जूद बताना तो यहीं खत्रां करूंग और अम में घस सभी डालता हूं तो नहीं भाई जूर सबस्क्राइब करें बाई लोगों अब कल बिलते हैं नए मिलोग के साथ तब तक के लिए बाई-बाई टाटा टेक केर और सब मेरे भाई-वेनों को नमस्कार